नमस्कार, Apka Akhbar के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। दोनों पक्षों ने, यानी सत्तारूढ़ दल जो एनडीए है, सत्तारूढ़ गठबंधन, उसने और विपक्षी दलों ने अपना राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार घोषित कर दिया है। भारतीय जनता पार्टी ने अपनी पुरानी नेता रही उड़ीसा के मयूरभंज जिले की रहने वाली द्रौपदी मुर्मू, जो झारखंड की पहली राज्यपाल भी बनी थी, महिला राज्यपाल, उनको राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार घोषित किया है। द्रौपदी मुर्मू आदिवासी समाज से आती हैं, आदिवासियों के बीच में काम किया है, शिक्षा के लिए काम किया है, समाज सेवा का काम किया है लंबे समय तक। और दूसरी तरफ विपक्ष ने अपने उम्मीदवार के रूप में पूर्व केंद्रीय मंत्री YashwantSinha को उतारा है। अब आप देखिए, ये मुकाबला तो कोई है नहीं, द्रौपदी मुर्मू का राष्ट्रपति बनना तय है, उसमें कोई कोई दूर दूर तक कोई शंका नहीं है, उनकी जीत को लेकर कोई आशंका नहीं है और YashwantSinha के जीतने की दूर दूर तक कोई संभावना नहीं है। लेकिन हार जीत की बात नहीं हो रही, हार जीत तो पहले से तय है। बात राजनीति की हो रही है, बात हो रही है दोनों पक्षों ने जिस तरह के उम्मीदवार का चयन किया है उसको लेकर, उनकी राजनीतिक संस्कृति, उनकी सोच को लेकर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने द्रौपदी मुर्मू का चुनाव करके, हालांकि वो उनकी उनकी एक शैली है कि वो चौंकाते हैं, लेकिन शायद ही उनके कोई फैसले ऐसे रहे हों जो चौंकाने के बाद भी जब फैसला हो जाता है, सार्वजनिक रूप से लोगों को पता चलता है, तो ये कहा जा सके कि किसी अनडिजर्विंग को उन्होंने बड़ा पद दे दिया हो। इसलिए द्रौपदी मुर्मू को जब दिया गया तो अब आप देखिए उसके उसके राजनीतिक संदेश क्या है, सामाजिक संदेश क्या है, समाज की समरसता के लिए संदेश क्या है, महिला उत्थान के लिए संदेश क्या है। द्रौपदी मुर्मू आदिवासी समाज से आती है। उन्होंने कहा कि जब उनको खबर मिली तो उन्हें खुशी तो हुई, लेकिन आश्चर्य भी हुआ। उन्होंने कल्पना ही नहीं की थी कि कभी उनको इतने बड़े पद के लिए उनके नाम पर विचार भी हो सकता है। इससे आप अंदाज़ा लगाइए कि हमारे समाज के जो जो कमज़ोर तबके हैं उनकी महत्वाकांक्षा भी बहुत बड़ी नहीं होती, वो बड़े बहुत थोड़े में संतुष्ट हो जाने वाले लोग हैं, फिर भी उनके बारे में कोई सोचता नहीं। मौका मिलता है तो कैसे कैसे लोगों को बनाया जाता है। सोनिया गांधी को मौका मिला तो प्रतिभा पाटिल को बनाया, सौ आरोप उन पर, भ्रष्टाचार से लेके हर भाई भतीजावाद, हर तरह का आरोप। लेकिन उनका गुण क्या था, उनकी खूबी क्या थी कि वो गांधी परिवार की सेवक थीं, वफादार थीं, इसलिए उनको राष्ट्रपति पद तक पहुंचने में कोई बाधा नहीं हुई, कोई दिक्कत नहीं हुई। लेकिन आप देखिए कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री बनने के बाद दो मौके मिले राष्ट्रपति बनाने के, अभी तक, आगे भी मिलेगा। दो मौके मिले। पहली बार उन्होंने रामनाथ कोविंद को बनाया जो दलित समाज से आते हैं, दूसरी बार बना रहे हैं द्रौपदी मुर्मू को जो आदिवासी समाज से आती हैं। महिलाओं में भारतीय जनता पार्टी और विशेष रूप से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का बहुत व्यापक असर है, उनकी फॉलोइंग बहुत ज़्यादा है। महिला मतदाताओं के कारण ही बिहार में बीजेपी जेडीयू की सरकार बन सकी। महिला मतदाताओं ने हर चुनाव में, गुजरात से लेकर उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव तक और लोकसभा चुनाव में बीजेपी की जीत में बड़ी भूमिका निभाई है। इस एक स्ट्रोक से, जिसे मास्टर स्ट्रोक कहना चाहिए, हालाँकि मास्टर स्ट्रोक शब्द ऐसा है, इतना घिस पिट चुका है कि वो अपनी जो अहमियत है, अपना जो महत्व है वो भी खो चुका है, लेकिन कोई दूसरा शब्द मुझे इस समय सूझ नहीं रहा है। ये जो कदम है इसको बड़े मास्टर स्ट्रोक के रूप में देखना चाहिए, क्योंकि बात ये नहीं है कि बीजेपी का राष्ट्रपति बनने जा रहा है दूसरी बार। जिसको भी बीजेपी खड़ा करती वो राष्ट्रपति बन ही जाता। प्रधानमंत्री चाहते तो अपने किसी दोस्त को, अपने अपने किसी विश्वस्त को या फिर आप अपने किसी करीबी को बना सकते थे, लेकिन उन्होंने बनाया किसको? द्रौपदी मुर्मू को। उससे पहले रामनाथ कोविंद जो अभी हमारे राष्ट्रपति हैं। दोनों के चयन में आप देखिए कि क्या क्या उनके दिमाग में क्या था, उनकी सोच पर अगर आप नज़र डालिए तो उनके सामने देश का और समाज का हित था। वो सोच रहे थे कि कैसे देश भर में एक मैसेज जो है, एक संदेश भेजा जा सके जो दलित और आदिवासी हैं उनके बीच में, कैसे उनको ये एहसास कराया जा सके कि उनके वोट से जो सरकारें बनती हैं वो उनके बारे में भी सोचती हैं, कैसे उनको ये बताया जा सके कि आपके समाज का व्यक्ति भी सर्वोच्च पद तक पहुंच सकता है। वो खुद इस बात का उदाहरण है। गरीब तबके से आते हैं, पिछड़ा वर्ग से आते हैं और सामान्य कार्यकर्ता से लेकर प्रधानमंत्री के पद तक पहुंचे हैं। तो कुल मिलाकर बीजेपी की जो कार्य संस्कृति है, जो राजनीतिक शैली है, वो एक बात का संदेश बार-बार देती है इस देश के युवाओं को और इस देश की महिलाओं को, इस देश के वंचित वर्ग के लोगों को कि आपके लिए सर्वोच्च पद पर गुंजाइश है। को वहाँ कोई रिजर्वेशन नहीं है, किसी परिवार का जो है वह वो आधिपत्य नहीं है। वहाँ तक आप पहुँच सकते हैं बशर्ते आप में योग्यता हो। और योग्यता से ही ये, चाहे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बात कीजिए, आप बीजेपी में किसी नेता को ले लीजिए, किसी मुख्यमंत्री का नाम उठाकर देख लीजिए, सब कार्यकर्ता से यहाँ तक पहुँचे हैं, नीचे से उठकर। जो मैं बार-बार इस बात पर जोर देता हूँ कि जो नेता कार्यकर्ता से ज़मीन से उठकर ऊपर तक पहुँचता है वो पार्टी संगठन, अगर राजनीतिक दल की बात करें तो पार्टी के लिए एसेट होता है।
और जो ऊपर से आता है दरअसल वो लाइबिलिटी होता है, पार्टी को उसे ढोना पड़ता है। गांधी परिवार कांग्रेस पार्टी में लाइबिलिटी बन चुका है। कभी एसेट हुआ करता था, एसेट इसलिए हुआ करता था कि उसके नाम पर लोग आंख बंद करके वोट देते थे। लेकिन आज कांग्रेस की बात नहीं हो रही है, बात हो रही है कि राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के चयन में किस पार्टी ने या किस पक्ष ने किस तरह की सोच दिखाई। तो ये सोच जो है भारतीय जनता पार्टी की और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की, वो है समाज को आगे ले जाने की, वंचित वर्ग के सशक्तिकरण की। आज़ादी के सत्तर साल बाद अगर उनको ये ज़रूरत महसूस हो रही है कि इस वर्ग के लोगों को आश्वस्त करने की ज़रूरत है कि आपके वोट से बनने वाली सरकार आपके बारे में बहुत कुछ सोचती है, आपके हित के लिए। आप उनके, उनके, उनकी सरकार के कार्यक्रमों को देख लीजिए, जिस तरह के सोशल वेलफेयर के कार्यक्रम किए गए हैं, उन सब में लक्ष्य जो है वो वंचित वर्ग है, जिसकी बात महात्मा गांधी करते थे, जिसकी बात दीनदयाल उपाध्याय करते थे। अंत्योदय की जो, जो परिकल्पना दीनदयाल उपाध्याय ने की थी, उसको नरेंद्र मोदी साकार कर रहे हैं। अभी तक जो सरकारें बनी थी, हम उसमें बीजेपी की भी सरकार की बात कर रहा हूँ और बीजेपी की सरकार की मैं राज्य सरकारों की भी बात कर रहा हूँ। अंत्योदय पर ज़रूर कहा जाता था, पार्टी के मैनिफेस्टो में उसकी बात होती थी, लेकिन उस पर इस तरह से अमल पहली बार हो रहा है और पारदर्शी तरीके से हो रहा है, बिना भेदभाव के हो रहा है। अब दूसरी ओर देखिए कि विपक्ष ने किसको चुना है, YashwantSinha. नाम सुनते ही आपके, आपके मुंह का स्वाद बिगड़ जाएगा। इसलिए नहीं कि मेरा YashwantSinha से कोई व्यक्तिगत राग द्वेष नहीं है, लेकिन आप देखिए कि द्रौपदी मुर्मू अपनी पार्टी, अपने संगठन की पहली पसंद है। YashwantSinha विपक्ष की चौथी पसंद है। इसी से उनके बारे में उनके ही लोग क्या सोचते हैं जिन्होंने उनको उम्मीदवार बनाया है, अंदाज़ा लगा लीजिए। ये पहली बार होगा भारत के इतिहास में कि सार्वजनिक मंच पर गाली गलौज करने वाला, सार्वजनिक मंच से मेरा मतलब इस समय सोशल मीडिया से, सोशल मीडिया पर गाली देने वाला व्यक्ति वो राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार भी बन सकता है। ये हमारी आपकी कल्पना में शायद न रहा हो, जिसे विपक्षी दलों ने साकार कर दिया। तो YashwantSinha, उन्होंने जब उनको उम्मीदवार घोषित कर दिया गया तो उसके बाद हड़बड़ी में जल्दी जल्दी उन्होंने अपने सारे वो ट्वीट हटा लिए जिसमें लोगों को गालियां दी हैं, जिसमें प्रधानमंत्री को गाली दी है, जिसमें प्रधानमंत्री के खिलाफ अपशब्द कहे हैं।
ऐसा व्यक्ति ऐसा व्यक्ति किसी भी देश के राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार कैसे हो सकता है जब तक कि जो उम्मीदवार बना रहे हैं वो दिमागी दिवालियेपन का शिकार ना हो। पहले शरद पवार का नाम आया, उन्होंने मना किया। फिर नाम आया डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला का, उन्होंने मना किया। फिर गोपाल कृष्ण गांधी का। देखिए लोगों की सोच कैसी कैसी होती है। गोपाल कृष्ण गांधी को के पास जब ये प्रस्ताव गया तो उन्होंने कहा कि जो है राष्ट्रपति बन रहा हूँ तो सबकी सहमति से होनी चाहिए, बीजेपी से भी बात करनी चाहिए। अब ये बात गोपाल कृष्ण गांधी सोच भी कैसे सकते हैं? जो याकूब मेमन की फांसी का विरोध करने वाला हो, जो सरकार की हर नीति का विरोध करने वाला हो, जो व्यक्ति राज्यपाल रहते हुए मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के धरने में जाकर बैठ जाए, इस हद तक पार्टीशनशिप हो, वो व्यक्ति ये उम्मीद करे कि भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए उसका समर्थन करेगी। तो ये ये लोग किस दुनिया में जीते हैं, इस तरह के लोग, ये समझ में नहीं आता। उनका नाम जो आता है बार बार राज्यपाल बने या इस तरह, वो केवल इसलिए कि गांधी जी के परिवार के हैं, इसलिए उनको वो एक अलग दुनिया में जीते हैं। उनको लगता है कि सारा देश उनके साथ है, सारा देश उनके पीछे है और उनसे बेहतर और बड़ा नाम तो कोई है ही नहीं। लेकिन बात YashwantSinha की, YashwantSinha ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने जिस थाली में खाया उसमें बार बार छेद किया। आईएएस अधिकारी से जब उन्होंने इस्तीफा दिया उसके बाद राजनीति में उनको ले आए चंद्रशेखर जी, उन्होंने उनको आगे बढ़ाया, जनता पार्टी में महासचिव बनाया, उसके बाद राज्यसभा में भेजा, उसके बाद जब उनकी वो प्रधानमंत्री बने तो वित्त मंत्री बनाया। और YashwantSinha ने पहला मौका मिलते ही जब लगा कि चंद्रशेखर जी अब और ज़्यादा कुछ देने की स्थिति में नहीं है तो उनको छोड़ दिया। उसके बाद बीजेपी ने उनको उनकी हैसियत औकात से ज़्यादा दिया और उसी बीजेपी को गाली दे देकर कोस कोस कर आज यहाँ तक पहुँचे हैं। बीजेपी में गाली देते रहे शहीद बनने की उम्मीद में कि पार्टी उनको निकाल दी देगी और वो शहादत दिखाएंगे, बीजेपी ने छोड़ दिया, उनकी ओर ध्यान देना ही छोड़ दिया। आखिर में उन्होंने पार्टी से 2018 में इस्तीफा दे दिया और 2018 में पटना में एक कार्यक्रम में घोषणा की कि वो सक्रिय राजनीति से अब रिटायर हो रहे हैं। उसके बाद फिर 2021 में तृणमूल कांग्रेस के पास पहुंच गए, पहले राज्यसभा की उम्मीद में, फिर इसकी उम्मीद में। पहले मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि ममता बनर्जी की राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए पसंद या उनके कैंडिडेट हैं YashwantSinha. जब वो बैठक के लिए आई पिछली बार, इस बार तो बैठक के लिए भी नहीं आई, इससे भी पता चलता है कि YashwantSinha को कितनी गंभीरता से लेती हैं, कितना सम्मान करती हैं, इसका भी पता चलता है कि उनके नाम की घोषणा हो रही थी जब जिस बैठक में, उसमें वो आई ही नहीं। तो तब तब उन्होंने ये देखा, वहाँ का माहौल देखा, उसमें एक तरह से मैंने पिछले वीडियो में कहा था कि उनका अपमान हुआ।
जिस तरह से उन्होंने इनिशिएटिव लेने की कोशिश की उसका विरोध हुआ। विरोध होना चाहिए था कांग्रेस की ओर से, कांग्रेस चुप रही। कांग्रेस की हालत ऐसी नहीं है कि वो कुछ बोल भी सके। YashwantSinha के नाम पर कांग्रेस का बिना देरी किए हुए हामी भरना इस बात का संकेत है कि कांग्रेस अब जिंदा नहीं है, केवल वेंटिलेटर पर चल रही है। कांग्रेस पार्टी जो देश की सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी है, एक समय देश की सबसे बड़ी पार्टी रही है, वो YashwantSinha जो बीजेपी से आए हैं, उनके नाम का समर्थन राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए करे, इससे बड़ी जो है कांग्रेस पार्टी के खिलाफ इससे बड़ा कोई, कोई, आ, कोई टिप्पणी हो नहीं सकती है। YashwantSinha के बारे में अगर बहुत ही नटशेल में, बहुत छोटे में कहना हो तो पूर्व प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव का की टिप्पणी याद कर लीजिए। उनसे जब पूछा गया, जब उनको प्रधानमंत्री पद से हटने के बाद जब अध्यक्ष पद से भी हटा दिया गया, तब उनसे पूछा गया कि अब उनका आगे का क्या इरादा है, तो उन्होंने कहा कि मैं YashwantSinha नहीं हूँ कि पार्टी ने अगर पद से हटा दिया या कुछ नहीं दिया तो मैं बोरिया बिस्तर समेटूं और दूसरी ओर चल दूं। ये, ये पीवी नरसिम्हा राव जैसे मजे हुए नेता की ये टिप्पणी YashwantSinha के पूरे राजनीतिक चरित्र को दर्शाती है। बहुत छोटे आदमी है, बहुत घटिया आदमी है। उनकी भाषा देखिए, इतनी घटिया भाषा है। अगर आप उनका पिछले दो तीन साल चार साल का ट्विटर हैंडल देखें तो आपको समझ में आएगा कि ये आदमी शायद मानसिक रूप से विकृति का शिकार है। जिस तरह की बात करते हैं, उनकी जो सत्ता लोलुपता है, पद की लोलुपता है, वो चौरासी साल की उम्र में भी जा नहीं रही है। उन्होंने 2014 में अपनी ओर से उन्होंने पेशकश की कि मैं लोकसभा चुनाव नहीं लड़ूंगा, किसी नए व्यक्ति को मिलना चाहिए मौका, क्योंकि जब, जब तक मेरा कार्यकाल अगर 14 में लड़ता हूँ ख़त्म होगा तब तक मैं बयासी साल का हो जाऊँगा। ये कह के टिकट लेने से मना किया, बेटे को टिकट दिलाया। बेटे को टिकट मिल गया, वो उसको पार्टी ने जिता दिया तो उसको मंत्री बनवाया। मंत्री बन गया तो कहा कि अब हमको भी चाहिए। तो उनको उम्मीद थी कि पहले ब्रिक्स बैंक का जो है चेयरमैन बना दिया जाएगा, उससे पहले उम्मीद थी कि वो फिर से वित्त मंत्री बना दिए जाएंगे या कोई बड़ा पद मिलेगा। जब ये सब कुछ नहीं होता हुआ दिखा तो नरेंद्र मोदी के प्रशंसक से उनके आलोचक बन गए, बल्कि उनसे नफरत करने वाले बन गए। तो YashwantSinha विपक्ष की उस राजनीति का प्रतीक है जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से नफरत करती है। इसलिए किसी पार्टी ने कोई एतराज़ नहीं किया उनके नाम पर। इसलिए YashwantSinha भी तैयार हो गए, क्योंकि उनको लाइमलाइट चाहिए, उन, उनको जो है वो लोगों का अटेंशन चाहिए कि वो राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार बने थे, उनके सीवी में जुड़ जाएगा। मानसिकता वो सरकारी नौकर वाली है, वही सरकारी सीवी कैसे हमारा बेहतर हो।
उस वो वो जो मानसिकता है उसके शिकार वो आज भी हैं। इतना कुछ मिलने के बाद भी जो व्यक्ति संतुष्ट नहीं हुआ वो कहीं संतुष्ट नहीं हो सकता। और मुझे लगता है कि ममता बनर्जी ने भी इसके ज़रिए उनसे एक तरह से छुटकारा पा लिया है, क्योंकि अब अब उनको राज्यसभा देने की ज़रूरत या दबाव कहें उनकी ओर से नहीं हो पाएगा। तो राष्ट्रपति पद के उम्मीदवारों के चयन में दोनों पार्टियों ने जिनको चुना है उनके जरिए अपनी राजनीति के चरित्र का परिचय दिया है। भारतीय जनता पार्टी ने परिचय दिया है अपने राजनीतिक चरित्र का कि वो समाज के वंचित वर्ग की हितैषी है, उनके बारे में सोचती है, उसके लिए उसकी चाहे संगठन हो, चाहे सरकार हो, चाहे संवैधानिक पद हो, उनमें उसकी सोच में उनका स्थान सबसे ऊंचा है, सबसे प्रमुख है। विपक्ष ने ये ये संदेश दिया है कि उसकी राजनीति का चरित्र जो है वो सिर्फ और सिर्फ सिमट कर मोदी विरोध और मोदी से नफरत करने का रह गया। तो ये ये जो फ़र्क है यही आज की भारतीय राजनीति की वास्तविकता है। इसीलिए लोग भारतीय जनता पार्टी से जुड़ रहे हैं, इसीलिए विपक्ष से लोगों का मोहभंग लगातार बढ़ता जा रहा है। हुआ है वो रुक नहीं गया है, वो लगातार बढ़ता जा रहा है, ये दिखाई दे रहा है। अभी पांच राज्यों के चुनाव हुए, उनमें से चार में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी, ये इसी का प्रतीक है। दो राज्यों में चुनाव होने वाला है, वहाँ भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने वाली है। तो इसलिए आप समझिए कि दोनों पक्षों के राजनीतिक चरित्र में, राजनीतिक संस्कृति में जो सोच है देश को लेकर, समाज को लेकर, उसका जो फर्क है वो परिलक्षित हो रहा है राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के चयन में। तो आज के अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।